अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel Vlogs fusion. तो जी मैं आज की वीडियो में आप लोगों से शेयर कर रही हूँ मेरा मंगल का, मेरा Tuesday का पूरा दिन। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि Tuesday का दिन क्यों शेयर कर रही हो, इसमें क्या स्पेशल था। तो ये वाकया ही दिन मेरे लिए स्पेशल था, डिफरेंट था ये दिन वीक के बाकी डेज से मेरे लिए। तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल भी रहेगा ये आपके लिए। मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मैंने क्या क्या एक्सपीरियंस किया उस दिन में और मेरी इंस्पिरेशन क्या थी और मुझे क्या क्या बेनिफिट्स मिले उस दिन से। तो जी सीन कुछ यूँ है कि मैं कोई चार से पाँच दिन पहले टीवी चैनल पर एक प्रोग्राम देख रही थी, उसमें थी डाइटिशियन, और उनके सुनते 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 मुझे एक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त चीज़ मुझे उनसे मिली। और वो चीज़ ये थी कि उन्होंने बोला कि हमें वीक में एक दिन जो है वो फ़िक्स रखना चाहिए जिसमें हम पूरे दिन में जस्ट fruits and vegetables खाएं। fruits खा लें, उनके जूसेस पी लें, या वेजिटेबल्स उनके जूसेस पी लें, इस तरह से कुछ करना चाहिए। मतलब ये कि हम पूरा वीक कुछ भी खाते हैं, दाल खाते हैं, चावल खाते हैं, रोटी, चिकन, कुछ भी जंक fruits कुछ भी खाते हैं, लेकिन वीक में एक डे जो है वो फ़िक्स रखना चाहिए हमें जिस दिन हम लोग सिर्फ fruits and vegetables खाएं। और उन्होंने बोला था कि मेरा जो दिन फ़िक्स है वो है मंडे। अच्छा, और उन्होंने जो बेनिफिट्स बताए थे सारे fruits and vegetables के, उन्होंने मुझे मजबूर कर दिया, इतना ज़्यादा इंस्पायर किया कि मुझे लगा कि मुझे ये एक्सपीरियंस करना चाहिए और मैंने वो एक्सपीरियंस किया। और वो बेनिफिट्स क्या थे मैं चाह रही हूँ कि मैं आप लोगों के साथ वो भी शेयर करूँ। ओके, जो तो पहला जो मेन बेसिक बेनिफिट था वो ये है कि एक गुड सोर्स होते हैं fruits and vegetables होते हैं, वो विटामिन्स और मिनरल्स का एक प्रॉपर और अच्छा सोर्स होते हैं। और दूसरा ये कि डाइटरी फाइबर का भी ये बहुत अच्छा सोर्स होते हैं। फाइबर जो हम लोग नॉर्मली चावल, रोटी, दाल इन सारी चीज़ों से ले रहे होते हैं, लेकिन डाइटरी फाइबर का एक बहुत अच्छा सोर्स होते हैं जिसकी वजह से हेल्दी गट हमारे अंदर जो है ना वो मेंटेन रहता है और इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन से भी बचाता है। अच्छा, fruits and vegetables की जब हम बात करते हैं तो समटाइम लोग जो हैं वो fruits and vegetables के जूसेस को प्रेफर करते हैं, लोग जूसेस पी रहे होते हैं। आम, तो लेकिन मसला ये है यहाँ पर कि जितना ज़्यादा बेनिफिशियल हमारे लिए फ्रूट और जूसेस का गुद्दा होता है, मतलब एक साबुत जो फ्रूट होता है वो ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, उनसे हमें प्रॉपर एक फ़ाइबर मिलता है। ठीक है, जूस उतना ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं होते, होते हैं ऑब्वियसली बेनिफिशियल होते हैं, लेकिन जब गूदा निकल जाता है जूस में से तो फिर वो उनका जो है वो फ़ाइबर निकल जाता है, तो फिर ज़ाहिर है उनकी अफादियत कम हो जाती है। तो प्रॉपर एक जो पूरा फ्रूट होता है, जैसे एप्पल है, जैसे अनार हैं, ये सारी चीज़ें ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं अगर हम लोग प्रॉपरली खाएं, बजाय इसके कि जूस पीने के, खाना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ठीक हो गया।
अच्छा, उसके बाद ये चीज़ है कि इनमें लो फैट होता है, लो कैलोरीज़ होते हैं। वो लोग जो कि अपना वेट लूज़ करना चाहते हैं उनके लिए बेनिफिशियल हो सकता है ये काफ़ी ज़्यादा। और जो लोग वेट मेंटेन करना चाह रहे हैं वो भी एक दिन जब फिक्स करेंगे fruits and vegetables के लिए, लो कैलोरीज़ लेंगे। लो कैलोरीज़ तो हमें मिलती हैं लेकिन एनर्जी फुल डे रहता है हमारा, बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलती है, सारे मिनरल्स मिल रहे होते हैं, सारे विटामिन्स मिल रहे होते हैं। जब हम एक पूरे दिन में डिफरेंट डिफरेंट fruits खाएंगे, डिफरेंट वेजिटेबल्स खाएंगे, ज़ाहिर है एक दिन में हम लोग सारा एक ही तरह का फ्रूट तो नहीं ना चलाएंगे। अगर बनाना खा रहे हैं तो सारा दिन बस बनाना ही खाते रहो, तो ऐसा नहीं होगा। सारे fruits and vegetables हम लोग खाएंगे तो उससे क्या होगा कि हमें डिफरेंट टाइप के विटामिन्स मिलेंगे, मिनरल्स मिलेंगे, फाइबर मिलेगा और बाकी सारे न्यूट्रिशन मिलेंगे, ठीक है। तो ये बेनिफिट होता है और हमारी स्किन उससे बहुत ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि ज़ाहिर है सब मिनरल्स मिल रहे हैं, सब विटामिन्स मिल रहे हैं। तो ज़ाहिर है अब जब हम वेट लूज़ के लिए fruits and vegetables खाते हैं तो उससे हमें एनर्जी बहुत ज़्यादा मिलती है, हमारी स्किन इफ़ेक्ट नहीं होती। मोस्टली ये होता है कि जब हम लोग बहुत स्ट्रिक्ट डाइट कर रहे होते हैं तो उससे हमारी स्किन लटकना शुरू हो जाती है, समटाइम छाइयाँ पड़ते जाना शुरू हो जाती हैं स्किन पर, समटाइम डार्क सर्कल्स होते हैं, स्किन लटकती है और हमें फटीग, you know, थकावट होती है सारा दिन। तो ये सारे मसले होते हैं। तो जब हम लोग fruits and vegetables खाते हैं सारा दिन के लिए, इवन हम रोटी नहीं खा रहे होते, चावल नहीं खा रहे होते, लेकिन फिर भी हमारी एनर्जी पूरी रहती है। वो इस वजह से कि हमें बहुत सारे न्यूट्रिशंस मिल रहे होते हैं। तो fruits and vegetables से होगा क्या कि हमें सारे मिनरल्स और विटामिन्स तो मिलेंगे, हमारा वेट तो लूज़ होगा, हमारा वेट तो मेंटेन होगा, लेकिन हमें थकावट नहीं होगी, हमारी एनर्जी लेवल कम नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। और इसके अलावा एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है कि लोग क्या करते हैं कि fruits और वेजिटेबल्स को फ्राई करना शुरू कर देते हैं, डिफरेंट लाइक स्पाइसेस लगाते हैं, फिर उसके बाद उस पर मैदा या बेसन कुछ भी लगाया और उनको फ्राई कर लिया। ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, आप fruits के बेनिफिट्स को ख़त्म कर रहे होते हैं। रेसिपीज़ ट्राई करने के चक्कर में हम लोग बनाते तो हैं ऑब्वियसली, लेकिन उससे fruits का बेनिफिट जो है वो, वेजिटेबल का बेनिफिट जो है वो ख़त्म हो जाता है। मोस्टली कोशिश करते हैं कि वेजिटेबल्स को हम लोग स्टीम करके खाएं तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। इसके अलावा अगर साबुत खा रहे हैं, जैसे गाजर है, अगर साबुत खा रहे हैं तो ऑब्वियसली बेनिफिशियल है। तो फ्राई करके उनको कंज्यूम करना fruits वगैरह को, ये नुकसानदेह है। तो इन सारी चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए। ऐसा ना हो कि फ्राई करके fruits और वेजिटेबल्स खा रहे हैं और फिर कह रहे हैं कि ओ my God wait ही नहीं लूज़ हो रहा, वेट क्यों नहीं लूज़ हो रहा, वेट क्यों बढ़ रहा है। तो ये सारे मसले आते हैं। तो ये सारी बेसिक चीज़ें हैं जो उन्होंने समझाई थी, बोली थी, जिसकी वजह से मुझे मोटिवेशन मिली थी और मुझे सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा समझ आई थी। तो मैंने सोचा चलें इस डे को एक्सपीरियंस करते हैं, देखते हैं कि कैसा डे गुजरता है। ये सारे बेनिफिट्स तो उन्होंने बता दिए कि मिनरल्स मिल रहे हैं, इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन से बच सकते हैं, हमारी स्किन अच्छी होती है, हमारे हेयर्स अच्छे होते हैं, ये सब कुछ बताया था। तो नेक्स्ट मैं सारी चीज़ें भी आप लोगों के साथ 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 डिस्कस करूँगी। तो अब बातें तो हो गई सारी, बेनिफिट्स भी सारे हो गए।
और इसके अलावा हाँ, मेन चीज़, टिन वाले fruits, केन्ड fruits, इन सब से बचना चाहिए। इनसे आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। आप लोग अगर सारा दिन के लिए खाएं या पूरा वीक भी खाएं तो आपको नुकसान के अलावा इन fruits से और कुछ नहीं मिलेगा। समटाइम हम हम लोग अपने डेज़र्ट्स की ड्रेसिंग के लिए यूज़ करते हैं, आ, केक वगैरह की ड्रेसिंग के लिए यूज़ करते हैं, वो तो चलता है, चले कभी मान लिया महीनों बाद कभी हो गया चल गया, लेकिन फ़्रेश fruits ही हमेशा यूटिलाइज़ करने चाहिए। तो ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ थी, मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। तो अब डे का स्टार्ट करते हैं। मैं अपने दिन का स्टार्ट मैंने किया था हनी वाटर से, ठीक है। हनी वाटर जो है ये मेरी वैसे ही रूटीन में शामिल है, ये उस दिन के लिए मैंने सिर्फ फॉलो नहीं किया था, ये मैं डेली पीती हूँ इस वजह से कि डाइजेस्टिव सिस्टम एक तो ये अच्छा करता है, हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करता है, और इसके अलावा मेरा गला एक्चुअली ख़राब है आजकल पूरे एक महीने से, तो ये थोड़ा गर्म होता है हल्का हल्का सा, तो वो गले में जो थोड़ी सी डिस्टर्बेंस होती है तो उसको अच्छा करता है। ये फ्लश आउट करता है हमारे टॉक्सिन्स को। तो जब मैं ये पीती हूँ हनी वाटर तो उसके बाद मैं नाश्ता करने के काबिल हो जाती हूँ, अदरवाइज़ मेरा नाश्ता करने को दिल नहीं कर रहा था। तो खैर ये एक पूरा बड़ा मग था जो कि मैं नाश्ता बना रही थी, तो नाश्ता बनाते बनाते साथ मैंने ये एक पूरा मग जो है वो अपना ख़त्म कर लिया था। ये एक डेढ़ ग्लास के बराबर मग था। उसके बाद था आ गया था नाश्ते का टाइम। नाश्ते में मैंने जो fruits लिए थे वो था बनाना, जो मेरे पास अवेलेबल थे उस दिन, ठीक है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी डिसाइड नहीं किया हुआ था, तो जो उस टाइम पे पड़े थे मैंने वही यूटिलाइज़ किए थे। बनाना है, ये ऑरेंज है, एप्पल है और ये है जी अनार, ठीक है। अनार काफ़ी ज़्यादा खट्टा था तो मैंने अनार थोड़ा लिया, जब मैंने उसको काटा उसको देखा तो वो पता चला ये तो खट्टा है, फिर मैंने बहुत थोड़ा इस्तेमाल किया था। तो एक बनाना है, हाफ़ एप्पल है और एक जो है वो मौसमी है जो कि माल्टा भी है, ठीक है। तो ये मेरा, इसके ऊपर मैंने कुछ नहीं डाला था, सिंपली बस fruits को खाया था। इसके बाद नाश्ता मैंने कर लिया। उसके बाद मैंने अपना बनाया था infused water, जिसको detox water भी कहते हैं। इसमें मैंने इसके बेनिफिट्स मैं आपको एंड पे बताऊंगी। और इसमें मैंने डाला था हाफ़ एप्पल जो कि नाश्ते में बचा था। उसके बाद पुदीना, पुदीने का आपको पता है कि कितना ज़्यादा अच्छा है हमारे स्टमक के लिए, और ये कूलिंग इफ़ेक्ट भी देता है, मतलब कि मैदे में थोड़ा अगर गर्मी वगैरह हो तो ये उसके लिए भी अच्छा होता है। उसके बाद जो अनार था, अनार भी मैंने थोड़ा सा डाल लिया क्योंकि वैसे तो खट्टा था तो इसमें चल जाएगा ना। तो एक या लेमन, लेमन भी ऑब्वियसली विटामिन सी का एक बहुत अच्छा सोर्स है। उसके बाद मैंने पानी डाल दिया, पानी से मैंने जग पूरा भर लिया और सारा दिन मैंने यही पानी कंज्यूम किया था और मैंने दस ग्लास ये पानी पिया था। जब ये पानी ख़त्म हो जाता था दिन में, मतलब हाफ जग हो जाता था पानी का, तीन से चार ग्लासेस मैं पी लेती थी। उसके बाद मैं और पानी ऐड करती थी, तो इस वजह से ये सारा दिन के लिए ये मैंने पानी जो वो कंज्यूम किया था। और इसका फ़ायदा क्या है डिटॉक्स का, जो infused water, जो detox water भी बोलते हैं उसको, बेसिक जो फ़ायदा है वो ये है कि मोस्टली जो लोग पीते हैं वो इसलिए पीते हैं कि इससे वेट लूज़ होगा।
लेकिन ये एक मिथ है, इसे वेट लूज़ नहीं होता, ये जस्ट वेट लूज़ में हेल्प करता है। वो इसलिए कि इसकी वजह से इसके अंदर जैसे आप लोग देख सकते हैं कि पुदीना है, इसमें लेमन है, ये हमारा इम्यूनिटी लेवल को बढ़ाते हैं, ये हमारे मेटाबॉलिज्म को फास्ट करते हैं, तो ये जस्ट हेल्प करता है, ये वेट लूज़ करता नहीं है। और इसके अलावा ये हमारे टॉक्सिन्स को रिमूव करता है। टॉक्सिन्स क्या है, मैं बार बार मैंने जब स्टार्ट में भी मैं हनी वाटर की बात कर रही थी तब मैंने टॉक्सिन्स को रिमूव करने की बात की थी, तब भी कि हनी वाटर टॉक्सिन्स को रिमूव करता है। टॉक्सिन्स एक्चुअली होते क्या हैं? टॉक्सिन्स जो हैं वो हमारे जिस्म में गंदे मादे होते हैं जिनकी जो हमारी बॉडी पर इफ़ेक्ट करते हैं और उनका हमारी बॉडी से निकलना, जहरीले मादे जो होते हैं उनका हमारी बॉडी से निकलना ज़रूरी है। उनकी टॉक्सिन जब हमारी बॉडी में होता है उसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, उनके असरात हमारी बॉडी पर क्या हो रहे होते हैं और हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी बॉडी में टॉक्सिन्स है। हमारा हेयर लॉस हो रहा था उसकी वजह से, हमें थकावट बहुत ज़्यादा हो रही होती है और बैड ब्रीथ का इशू हो रहा था, हमारे मुंह से गंदी स्मेल आ रही होती है, ठीक है। इसके अलावा हमारा वेट गेन होता है, स्किन इश्यूज़ हमें फेस करने पड़ते हैं जब हमारे बॉडी में जहरीले मादे होंगे, जब फ्रेश नहीं होगा सब कुछ हमारी बॉडी में, तो ज़ाहिर है फिर हमारी स्किन इफ़ेक्ट होगी, हमारी बॉडी में जो है बॉडी से स्मेल आती है, बैड ऑडोर आती है हमारी स्मेल से। तो ये जब हमारी बॉडी में टॉक्सिन्स होते हैं तो ये सारे इश्यूज़ जो हैं कि हमें फ़ेस करने पड़ते हैं। तो ये जो detox water होता है ये हमें जो हमारे टॉक्सिन्स हैं हमारी बॉडी में उनको रिमूव करता है। अगर हम सिंपल वाटर भी पीते हैं ना सारा दिन में, अगर detox water नहीं पीते तो सिंपल वाटर भी अगर सारा दिन में तेरह से चौदह ग्लास हम लोग पीते हैं, पंद्रह ग्लास पीते हैं, तो उससे भी जो है ना वो हमारी बॉडी डिटॉक्स होती है, हमारा जो है वो टॉक्सिन्स रिमूव होते हैं हमारी बॉडी से। बस हम लोग ये detox water इसलिए बनाते हैं कि इसमें fruits होते हैं तो हल्का सा टेस्ट आ रहा होता है fruits का, तो पीना ज़रा आसान हो जाता है, बस ये एक रीज़न है मेनली। तो इसके अलावा पुदीना वगैरह है तो डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। अच्छा, तो ये हो गया detox water जो कि मैंने सारा दिन पिया था। उसके बाद ये था कि नाश्ते के कोई तीन घंटे बाद मुझे भूख लगना स्टार्ट हो गई थी। ऑब्वियसली फ्रूट से नाश्ते में तो वो डाइजेस्ट जल्दी हो जाते हैं, तो दस बजे, दस से ग्यारह बजे का टाइम था, तो मैंने फिर क्या किया, मैंने कहा कुछ गलत नहीं खाना, ऑब्वियसली वेजिटेबल्स या फ्रूट ही खा सकती हूँ। तो वेजिटेबल्स मैं सुबह खा चुकी थी, fruits खा चुकी थी सुबह, वेजिटेबल्स नहीं खा सकती थी जो कि सच में हिम्मत नहीं होती नाश्ते में वेजिटेबल्स खाने की। तो मैंने क्या किया था, खीरा उनको कट किया, उसके ऊपर जो है वो लेमन छिड़का और काली मिर्च डाल के मैंने वो खीरा सिंपली खा लिया था। एक खीरा था, खीरा भी हमारी बॉडी के लिए अच्छा है, इसमें वाटर जो है वो उसकी क्वांटिटी ज़्यादा होती है, तो ये अच्छा होता है हमारी बॉडी के लिए। इसके बाद लंच का टाइम हो गया था दो बजे तकरीबन। तो मैंने फिर ये fruit saled बनाया था, एक्चुअली मैंने नहीं बनाया था, मेरी सिस्टर ने बनाया था। और ये fruit saled, फ्रूट और vegetable saled है जो कि एक साल से हमारे घर लाजमी बनता है अब्बू जी के लिए, तो ये ज़रूरी होता है हमारे घर में लंच के टाइम पे, वो डिनर के टाइम पे भी खाते हैं, तो ये एक डेढ़ साल से लाजमी बन रहा है। आप लोग देख सकते हैं कि इसमें अंगूर है, सेब है, केला था और इसके अलावा खीरे, अमरूद और, और क्या था, हाँ टमाटर, ये चीज़ें थी। इसके अलावा आप कुछ भी ऐड करना चाहें आप लोग कर सकते हैं। बंद गोभी अब तो अब तो सीज़न में काफ़ी ज़्यादा कुछ है, अभी घर पे नहीं था यह सारा कुछ क्योंकि मेरा प्री प्लान नहीं था कुछ भी, तो फ़ौरन से डिसाइड किया था। तो जो कुछ घर पे था मैंने उसी से ही चलाया है। तो इसकी एक ये भी चीज़ है कि आप लोग जो घर में मौजूद है आप लोग बस उसी से काम चलाएं, ज़रूरी नहीं है कि स्पेशली कुछ ख़र्चा करें और लेकर आएँ। जो घर पे मौजूद है बस उससे करें। खजूर, मुझे खजूर उस दिन बिल्कुल भी याद नहीं रही, हालांकि खजूर मौजूद भी थी लेकिन मैंने यूज़ नहीं की, पता नहीं कैसे माइंड से स्किप हो गई। खैर, तो ये सारा वेजिटेबल्स थे जो कि मैंने उस दिन पे खाए लंच के टाइम पे। तो ये भी सारे fruits और वेजिटेबल्स मिक्स हो गए, न्यूट्रिशन वैल्यू हाई हो गई, फ़ाइबर भी मिल गया इससे। तो ये मेरा लंच था जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा और detox water सारा दिन ही मैंने पिया था। तो जी फिर लंच में वही फ्रूट और वेजिटेबल्स थे तो जल्दी हज़म हो गए। तीन से चार बजे मैंने सोचा कि चले अनार तो वैसे खाया नहीं आज मैंने सारा दिन में प्रॉपरली, तो मैं जूस बना लेती हूँ। तो ये अनार लिया, पुदीना लिया, इसके साथ मैंने डाला आधा गिलास पानी और इसका जूस बना लिया। जूस बनाने के बाद इसको छान लिया, गूदा इसका निकाल लिया। अब इसके साथ मैंने डाले थे मौसमी, मौसमी का मैंने दो मौसमी का जूस लिया और वो डाला इनके अंदर, और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी था। उसके बाद अब मैं डेली बनाती हूँ ये जूस और बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना टेस्टी होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी था। काला नमक आप ऐड कर सकते हैं, काली मिर्च ऐड कर सकते हैं, जो आप चाहते हैं आप वो ऐड कर सकते हैं। तो ये मैंने अनार जो है वो मैं नहीं खा सकती थी, मेरा गला ख़राब था, तो मैंने इस तरीके से कंज्यूम किया। खट्टा भी नहीं लगा मुझे, मेरा गला ख़राब होने का जो रिस्क था वो भी मैं उससे भी बच गई और मैंने अनार भी कंज्यूम कर लिया उस दिन में। तो उसके बाद आ गया डिनर का टाइम। डिनर के टाइम पे ना आइडियाज़ मैंने पहले बहुत सोच के रखे थे कि मैं वेजिटेबल्स को स्टीम कर लूँगी, मैं वेजिटेबल्स के रोल बना लूँगी, मैं वेजिटेबल्स कबाब बना लूँगी, कुछ भी कर लूँगी। लेकिन पता नहीं अनार के जूस की वजह से या जो भी था, मुझे भूख लगी ही नहीं डिनर के टाइम पे। तो मैंने सिंपली क्या किया, देसी मुर्ग की यखनी बनी हुई थी, मैंने जस्ट वो टू टेबल स्पून ली थी, टू टेबल स्पून ओनली। और फिर उसके साथ मैंने शलजम, टमाटर, प्याज और आलू इनको बॉईल करके फिर इनका इस तरह से पतला सा जो है ना वो यखनी टाइप, सॉरी सूप टाइप बना लिया था। तो ये हो गया था मेरा उस दिन का डिनर, Tuesday का डिनर। अच्छा, यहाँ से नेक्स्ट आप लोगों को सारा दिन के मील्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो अच्छा, मैं अब आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा पूरा दिन का एक्सपीरियंस। जो मैंने पहले बेनिफिट्स वगैरह सब बताए थे वो ऑब्वियसली वो डाइटिशियन से सुने थे, वो यूट्यूब से मैंने देखे थे, वो मैंने गूगल से देखे थे कि fruits and vegetables के ये बेनिफिट्स होते हैं। लेकिन मैंने पर्सनली क्या कुछ एक्सपीरियंस किया। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट चीज़ ये थी कि जब हमें पता होता है कि हम सारा दिन बहुत हेल्दी खा रहे हैं, सब कुछ बहुत अच्छा खा रहे हैं, तो हमें सारा दिन बहुत पॉजिटिविटी फ़ील होती है, सेटिस्फेक्शन फ़ील होती है। जब हमारा माइंड रिलैक्स होता है तो फिर ज़ाहिर है हमारी बॉडी को भी पॉजिटिव फील जाती है तो हमारी बॉडी भी उतना ही अच्छी तरह से रिस्पॉन्ड करती है। तो ये एक चीज़ थी जो कि मैंने सारा दिन में फ़ील की कि पॉजिटिविटी, मेरा माइंड रिलैक्स रहा, मैं मेंटली रिलैक्स रही, थकावट नहीं हुई। और थकावट की एक रीज़न तो ये पॉजिटिविटी थी जो कि माइंड में थी और फिर बॉडी में थी। और दूसरी रीज़न ये थी कि मैं एनर्जी लेवल मेरा हाई रहा, क्योंकि एक तो मैं मेंटली बहुत ज़्यादा पॉजिटिव थी, दूसरा ये था कि fruits and vegetables ऑब्वियसली खा रही थी तो न्यूट्रिशन सब मिल रहे थे। तो ये भी एक रीज़न थी कि एनर्जी, क्योंकि हम लोग मोस्टली जब डाइटिंग करते हैं ना तो इतनी थकावट फ़ील होती है और ये सब कुछ होता है, लेकिन इसके साथ मेरी एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहा था। ठीक हो गया। उसके बाद ये कि सारा दिन मैंने detox water पिया था और जैसे मैंने बताया कि मैंने तेरह से चौदह गिलास जो है वो कंज्यूम किए थे वाटर के और फ्रूट जूस भी पिया था, जिसकी वजह से हमारी बॉडी से मेरी टॉक्सिन जो है वो रिमूव हुए थे, होते हैं। तो इस वजह से भी मेंटली भी रिलैक्स थी, थकावट नहीं थी और बहुत लाइट फ़ील हो रहा था। ये बहुत बड़ी बात है कि काफ़ी ज़्यादा लाइट फ़ील हो रहा था और हमारी बॉडी को ये तैयार करते हैं कि नेक्स्ट पूरे वीक के खाने के लिए, क्योंकि हमारे स्टमक को ब्रेक मिल जाता है एक दिन के लिए, ठीक है। तो स्टमक को जब ब्रेक मिलता है फिर नेक्स्ट वीक के लिए हमारी बॉडी तैयार होती है खाने पीने के लिए, तो इतना ज़्यादा इश्यूज़ नहीं होते। और जो हम लोग पूरा वीक खाते हैं तो वो जो है वो पानी की वजह से, detox water की वजह से सारे जो टॉक्सिन्स होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं। इसके अलावा fruits की वजह से, जूस की वजह से और पानी ज़्यादा कंज्यूम करने की वजह से स्किन भी बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड मुझे फ़ील हुई, स्किन पे बहुत ज़्यादा डिफरेंट मुझे चेंज नज़र आया। हालांकि बस एक ही दिन था जो कि ये मैंने एक्सपीरियंस किया था अभी, लेकिन मुझे उससे डिफरेंट फील, क्योंकि एक तो पॉजिटिविटी हमारे माइंड में बहुत ज़्यादा थी तो ज़ाहिर है वो स्किन पर तो आनी थी, फेस पर तो आनी थी, और जूसेस भी पिए थे, वाटर भी पिया था, तो वो स्किन हाइड्रेट रही पूरा दिन के लिए। और detox water से वैसे भी हमारा जो है वो कॉम्प्लेक्शन जो है वो थोड़ा इम्प्रूव होता है, अच्छा खासा इम्प्रूव होता है। बस वही उसी बात से कि टॉक्सिन्स रिमूव होते हैं, इस वजह से कॉम्प्लेक्शन इम्प्रूव होता है। तो ये है जी आज की सारी वीडियो की डिटेल, सारे दिन की डिटेल जो कि मैंने वीडियो में आप लोगों से शेयर की है। I hope कि आपके लिए भी बेनिफिशियल रही होगी, जैसे कि मेरे लिए ये दिन पूरा बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहा, बहुत ज़्यादा अच्छा रहा। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक भी कर दें, शेयर करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ लाजमी शेयर करें, अपने रिलेटिव्स के साथ, उन लोगों के साथ जिनकी आप केयर करते हैं उनके साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें ताकि नेक्स्ट भी मैं अच्छी अच्छी चीज़ें, अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। सो जी टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, सी you next time.